Class ninth exercise 1.1 question number chapter number 1 है आपके, और क्वेश्चन नंबर दे रखा है 2। हमें 6 rational number ढूंढने हैं जो 3 और 4 के बीच में आते हैं, ऐसे हमें टोटल 6 नंबर ढूंढने हैं। तो देखो हमें ढूंढने हैं 6 नंबर, जितने नंबर ढूंढने होते हैं ना उससे हम ज़्यादा लेंगे। जैसे एक, अ, 6 प्लस 1 कितना होता है, 7 लेंगे। ये लेते एक नंबर ज़्यादा क्यों लेते, इसका कारण क्या है। देखो अगर कोई बोल दे कि 10 में से 8 को माइनस करना है तो कितना आएगा आपके, 2 आएगा। लेकिन कोई अगर कोई ऐसे अगर उसको गिनती लिखे ना 1 9 8 9 10 काउंटिंग करें तो आप देखो कि 8 और 10 के बीच में केवल एक नंबर आ रहा है, जबकि माइनस करने पर 2 आ रहा है। गैप तो 2 का है लेकिन इनके बीच के नंबर ढूंढने हैं, तो बीच का नंबर जितना यहाँ घटाने पर आता है ना, लेकिन यहाँ पर दिखने में एक नंबर कम आ रहा है। हम क्या करेंगे, यहाँ पर एक नंबर ज़्यादा लेंगे ताकि थोड़ा गैप ज़्यादा बढ़ जाए आपके। तो ये ध्यान रखना, घटाने पर अलग बात होती है और इनके बीच का नंबर अलग है, तो जितना पूछे ना उससे एक नंबर ज़्यादा ही आपको लेना है। फिर हमारे पास एक नंबर दे रखा है 3 और एक नंबर हमारे पास दे रखा है 4। इस नंबर को हम क्या करेंगे, सेवन अपॉन सेवन से मल्टीप्लाई करेंगे और इस नंबर को भी सेवन अपॉन सेवन से मल्टीप्लाई करेंगे। इनको आपस में मल्टीप्लाई करने पर आता है आपके ट्वेंटी वन अपॉन सेवन और ये आता है आपके ट्वेंटी एट अपॉन सेवन। अगर आप थोड़ा सा ध्यान लगाएंगे, ट्वेंटी वन बाई सेवन और twenty eight by seven, twenty eight by seven. अब इनके बीच में आपको क्या करना है, 6 नंबर्स को ढूंढना है। तो बिल्कुल इजी है। देखो 7 तो सब में सेम है, 1 2 3 4 5 एंड 6। अब इसमें थोड़ा फर्क है, <clears throat> 21 से 28 तक जाना है, तो 21 के बाद क्या आता है, 22, 23, 24, 25, 26 एंड 27। यहाँ से यहाँ तक पहुँच गए और हमें 6 नंबर भी मिल गए। इसमें ज़्यादा नंबर भी निकाल सकते हो। अगर आप यहाँ पर डायरेक्ट 10 10 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 9 नंबर आएंगे, 100 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 99 नंबर आएंगे। 2 rational number के बीच में हमेशा इनफाइनाइट rational number होते हैं।